Hi guys, Android devices आज़ हम सब यूज़ करते हैं, चाहे हो स्मार्टफोन हो, टैबलेट हो या फिर दूसरे Android के गैजट्स हो और उसमें हम कैरी करते हैं बहुत तरह के अपने परसनल और बिजनस के क्रूशियल डेटा डेटा जैसे की आप कह सकते हैं, कॉंटाक्ट, फोन नंबर, SMS, मैसेजज़ या फिर आपके फोटो, वीडियो और बहुत से इंस्टॉल की हुए अप्रिकेशन सॉफ्टियर के डेटा और कई बराशा होता है कि जाने में, अन जाने में गलती से हमारा डेटा जो है डेलीट होयाता है कभी-कभी device failure की वज़से, कभी-कभार format करने की वज़से और हमें चाहिए वो contacts, वो data, वो photos तो हम बहुत मुस्किले पड़े आते हैं यूं तो market में बहुत से data recovery software मिल जाएंगे लेकिन कोई भी data recovery software पूरा-पूरा आपका data को accurately recover करके नहीं देता है। लेकिन आज हम आपको इंट्रियूस कराने वाले हैं, iMobile के तरब से आने वाला phone restricute data recovery software जो की आपके data को accurately recover करके देता है। इसके साथ साथ इसमें ये भी facility है अगर आपका phone lock होयाता है कभी और ऐसे situation में आप भूल जाते हैं उसे unlock नहीं कर पाते हैं तो ये एक facility देता है कि आपको quick unlocking भी करा देता है। चलिए हम आपको दिखाते हैं कि software कैसा है और कैसे use करते हैं इसे हम आप review करके आपको दिखाते हैं। करता है कि हम market में जितने भी available software है उससे बहतर और better success rate है data recovery का हमारे पास। और आप अपने personal data जैसे messages, phone, contacts ये सब भी आप recover कर सकते हैं। इसके अलावा और सबसे बड़ी बात कई ऐसे software हैं जो कि market में available हैं जो कि आपको data recovery करते समय उसे root कर देते हैं phone को लेकिन ये एक ऐसा software है जिसमें आप चाहें तो root करके निकालिए या फिर बिना root के ही क्विक स्कैन करकर निकाल सकते हैं। और ये ये भी कहता है कि आप android पे यूज होने वाले कोई भी application software जैसे whatsapp बगारा बगारा जितने भी होते हैं उसके भी data को आप recover कर सकते हैं। download link दिया हुआ है इसे click करेंगे तो आप windows और mac दोनों के लिए download कर पाएंगे। हमने इस software को पहले से install कर रखा है आपको demo दिखाने के लिए चलिए इसे करते हैं review और दिखाते हैं कैसे काम करता है। सबसे पहले इसमें भी कोई phone connected नहीं है हम इसमें अपना Vivo V7 connect करने जा रहे हैं। और connect करने के बाद कुछ ऐसा होगा। यह मैंने device को connect कर दिया है। आपको ध्यान रखना होगा यह दिखे लिख क्या रहा है Vivo V7, Vivo is connecting। आपको ध्यान रखना होगा कि phone के अंदर USB debugging जो है वो on करना होगा। अगर on नहीं है तो आप about phone के about में जाकर आप on कर सकते हैं। वहाँ पे developer option enable करके USB debugging on कर सकते हैं। यह दीखे इसके बाद आपका phone में install हो जाएगा phone rescue का app और उसके बाद यहां पर आजाएगा interface कि आप क्या recover करना चाहते हैं। इतनी सारे चीचे, contact, music, calls, video, messages, apps के document, calendar, WhatsApp के documents या फिर photos, line, कुछ भी recover कर सकते हैं। जो आपको जुरत है वो recover कीजिए। मुझे मालनी जुरत है केवल videos recover करना है। तो मैं क्या कर रहा हूं कि यहां पर मैं यह सब uncheck कर दे रहा हूं और क्यों video पर check छोड़ दूगा। और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। next करेंगे हमें video recover करना है यह analyze कर रहा है device को और कह रहा है कि हमारा device rooted नहीं है। जैसे कि मैं आपको बताया कि बहुत से softwares root करना चाहते हैं और तब recover करते हैं लेकिन यहां पर आपको पास option कि विना root कियो भी आप device को quick scan से recover कर सकते हैं करके। और इसने मेरे पास लगपक 39 वीडियो जो है जो कि मेरे phone में नहीं है deleted है उसे recover करने के लिए कह रहा कि हम recover कर सकते हैं चलिए हम 39 वीडियो तो recover नहीं करेंगे लेकिन कुछ वीडियो जो है इसमें से recover करना चाहेंगे माल लिजिये मैंने ये एक कर दिया एक दो वीडियो को recover करना चाहता हूँ और फिर उसे select करके यहां पर click करूँगा क्लिक करने के बाद data recover करना सुरू कर दिया यह अब जो है यह हमारा data recover हो गया successfully अब इन दोनों को files हम देख सकते हैं विव files पर click करेंगे तो हमारे पास आप देख लीचे यह कुछ data आ गया है इसके अंदर वो दोनों files जो है recover कर रहे हैं चले play करके दिखाता हूँ मैं आपको एक तो पहले का मेरा खुद का ही राइट तो यह दो वीडियोस हरी कभार हो गया जो कि मैं delete कर दिया था हम उमीद करते हैं कि आपको यह phone rescue software जो है पसंद आपको अगर आप इसे use करना चाहते हैं ड्राइ करना चाहते हैं नीचे description में लिंक है अब लेबल है वहाँ पर आपके से click करके free में install कर सकते हैं और यूज करके देख सकते हैं पसंद आता आप इसे बच्चस भी कर सकते हैं वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत सुख रहे हैं वीडियोस लाइक कीजिए आपने दोस्तों सेयर के हैं हमाई चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुलान भूलिएगा थांक्स लाट फॉर्चिन कैस बबाए